क्या आपको पता है कि चाहे हम खा रहे हों चाहे जानवर खा रहे हों, भोजन खाते हैं, यह भोजन कौन बनाता है, कौन इसकी तैयारी करता है? ये करते हैं हमारे plants. आज इस चैप्टर में हम plants के बारे में और भी चीजें जानेंगे कि ये किस तरीके से भोजन को तैयार करते हैं। ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। मैं हूं रमेश, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। What are the primary pigment involve in photosynthesis? आप सभी को पता है कि प्रकाश संश्लेषण वह प्रक्रिया है जिससे भोजन तैयार किया जाता है। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के लिए किस पिगमेंट, किस वर्णक की जरूरत होती है? वो है क्लोरोफिल। जानते हैं ना पत्ते हरे क्यों होते हैं? क्योंकि उनमें क्लोरोफिल बहुत अधिक मात्रा में होता है, इसलिए मैक्सिमम पत्ते आपको हरे रंग के दिखते हैं। What are the organism called that can make their own food? उस जीव को क्या कहते हैं जो अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं? जो जीव अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं जैसे पेड़ पौधे, उन्हें हम ऑटोट्रोफ्स या स्वपोषी कहते हैं। Which gas is produced as a by product during photosynthesis? प्रकाश संश्लेषण के दौरान कौन सी गैस उपोत्पाद के रूप में उत्पन्न होती है? उपोत्पाद मतलब बाहर निकलती है। photosynthesis जब किया जाता है तो जो गैस बाहर निकलती है उसे हम कहते हैं oxygen. Which of the following is parasitic plant? निम्नलिखित में से कौन सा परजीवी पौधा है? परजीवी का मतलब एक ऐसा पौधा जो दूसरे किसी पौधे के ऊपर आश्रित रहता है, दूसरे किसी पौधे के ऊपर रहकर अपना भोजन ग्रहण करता है। तो यह है हमारा अमर बेल, इसे हम कहते हैं कस्क्यूटा। और यहाँ पर अखरोट लिख रखा है, ये अखरोट नहीं होके अमर बेल होगा, अमर बेल। ओके, तो आंसर हो जाएगा B. What type of nutrition do fungi exhibit? कवक किस प्रकार का पोषक प्रदर्शित करते हैं? कवक जो होते हैं वो सड़ी गली चीजों को खाते हैं। आपने देखा होगा जहां पर कुछ नमी हो जाए और आपका ब्रेड या फिर रोटी उसके ऊपर ग्रीन कलर की एक काई जम जाती है, वो जो है वो कवक होते हैं जो सड़ी गली चीजों को खाते हैं। इसे हम कहते हैं सेप्रोफाइटिक यानी मृतपोषी। Which part of plant takes in carbon dioxide from air? पौधे का कौन सा भाग हवा से कार्बन डाइऑक्साइड लेता है? पहले तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि कार्बन डाइऑक्साइड क्यों लेता है पौधा, आखिर इसको जरूरत क्या है कार्बन डाइऑक्साइड लेने की? लेता है वो तो मैं बता दूंगा, लेकिन ये लेता क्यों है ये आपको कमेंट करके बताना है कि कार्बन डाइऑक्साइड लेने से यह photosynthesis करता है। सिंपल सा क्वेश्चन है। photosynthesis करने के लिए यह जो कार्बन डाइऑक्साइड लेता है वह एस्टोमेटा रंध्र से लेता है। यह एस्टोमेटा इस पत्तों के निचले भाग पर होते हैं छोटे-छोटे छेद, जहां से कार्बन डाइऑक्साइड लिया जाता है और ऑक्सीजन बाहर निकाला जाता है। What are the pores called through which leaves exchange gases? अभी इससे पहले वाले सवाल में आपको बताया कि उन छिद्र को क्या कहते हैं जिनसे हवा का आदान प्रदान होता है, वह होता है आपका सी स्टोमेटा, रंध्र कहते हैं इन्हें। अभी इसमें भी मैंने बताया कि ये स्टोमेटा है जहां से आदान प्रदान होता है, और यहाँ पर दोबारा बता दिया आपको इनका नाम। What are the main products of photosynthesis? प्रकाश संश्लेषण के मुख्य उत्पाद क्या हैं? जब प्रकाश संश्लेषण होता है तो कौन-कौन सी चीजें बाहर निकलती हैं? तो मुख्य रूप से इसमें से चीजें जो बाहर निकलती हैं वो है ग्लूकोज और ऑक्सीजन। प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर की जरूरत होती है, जिसमें होता है हमारा क्लोरोफिल और सनलाइट। इनकी मौजूदगी में बनता है हमारा glucose C six H twelve O six, ये है हमारा ग्लूकोज जिसका फॉर्मूला लिखा है मैंने। और दूसरी चीज है ऑक्सीजन। ये क्वेश्चन जरूर आएगा आपके पेपर में, तो इसको आप नोट कर लीजिए। कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, क्लोरोफिल और सनलाइट की प्रेजेंस में बनता है ग्लूकोज और oxygen. Which organism derive nutrient from dead and decaying matter? कौन सा जीव मृत और सड़े हुए पदार्थों से पोषक तत्व प्रदान करता है? इसे हम कहते हैं पर परजीवी, तो दूसरे के ऊपर रहने वाले को कहते हैं। ये कहते हैं सेप्रोट्रॉफ्स या मृतपोषी। सेप्रोट्रॉफ को हम मृतपोषी भी कहते हैं। ये मृत यानी सड़ी गली चीजों से भोजन प्रदान करते हैं। उदाहरण के लिए हो गया फंगी या फिर कवक। What term describe organism that depends on others for food? कौन सा शब्द उन जीवों का वर्णन करता है जो दूसरों पर निर्भर करते हैं अपने भोजन के लिए? तो उसको हम कहते हैं हेट्रोट्रॉफ। हेट्रोट्रॉफ वह जीव होते हैं जो दूसरे पर भोजन के लिए आश्रित होते हैं। What do we call a relationship where both organism benefit? हम उस रिश्ते को क्या कहते हैं जहां दोनों जीवों को लाभ होता है? यह रिश्ता क्या कहलाता है? वह ये एक ऐसा रिश्ता है जिसमें एक जीव दूसरे जीव को कुछ चीज देता है, कुछ हेल्प करता है, दूसरा जीव पहले जीव को कोई चीज देता है, कोई हेल्प करता है। इसको हम कहते हैं म्यूचुअलिज्म। म्यूचुअलिज्म का मतलब एक दूसरे को सहायता करके अपना जीवन यापन करना। Which plant is known as insectivorous plant? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। कीट भक्षी पौधे के रूप में जाना जाने वाला कौन सा प्लांट है? कीट भक्षी पौधा जो है ये है आपका pitcher plant. Pitcher plant. Which nutrient is commonly deficient in soil and added at fertilizers? कौन सा पोषक तत्व आमतौर पर मिट्टी में कम पाया जाता है, इसे उर्वरक के रूप में उर्वरक के रूप में डाला जाता है? उर्वरक के रूप में कौन सी चीज डाली जाएगी जो मिट्टी में कम है और उसको पौधों को देना है? तो ये है हमारा नाइट्रोजन। जब हम खाद डालते हैं, उर्वरक डालते हैं, तो उसमें नाइट्रोजन की मात्रा प्रचुर होती है, तभी पौधे हरे भरे हो जाते हैं और उनमें अचानक से ऊर्जा या ताकत देखने को मिलती है। What are the plants do not have chlorophyll called? जिन पौधों में क्लोरोफिल नहीं होता है उन्हें क्या कहते हैं? जो पौधे जिनमें क्लोरोफिल नहीं होता है वो जाहिर सी बात है कि दूसरे किसी पौधे के ऊपर आश्रित रहते होंगे अपना भोजन प्राप्त करने के लिए, तो इनको हम कहते हैं हेट्रोट्रॉप्स, विषमपोषी। Which part of leaf does photosynthesis primarily occur? मुख्य रूप से पत्ती के कौन से भाग में प्रकाश संश्लेषण होता है? और यहाँ पर जो आंसर है वो है स्पॉन्जी लेयर, आंसर है सी। ये कुछ अच्छा सवाल है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा जाता है, आपके एग्जाम में भी हो सकता है कि पूछा जाए अगर उन्हें कठिन पेपर बनाना हो तो। What do you call the relationship between fungi and algae in lichens? भाई लाइकन में कवक और शैवाल, कवक और शैवाल दो मिलके रहते हैं। लाइकन एक ऐसी संरचना है जिसमें कवक और शैवाल दोनों मिलके रहते हैं, तो इस रिलेशनशिप को क्या कहते हैं? इस रिलेशनशिप को हम कहते हैं symbiosis. What pigment gives a green colour to leaves? ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि ग्रीन कलर कौन सा वर्णक पत्तियों को हरा बना दे रहा है, ये है आपका क्लोरोफिल। आंसर हो गया B. What do you call a plant that feeds on insect? आप उस पौधे को क्या कहते हैं जो कीड़ों को खाता है? भाई जो कीड़ों को खाने वाला पौधा होता है उसे हम कीट भक्षी यानी इंसेक्टिवोरस कहते हैं। भाई इंसेक्ट, इंसेक्ट की बात हो रही है, इंसेक्ट यहाँ लिखा है, कीट की बात हो रही है, कीट यहाँ लिखा है, तो easy peasy. Which of the following is not a product of photosynthesis? निम्नलिखित में से कौन सा प्रकाश संश्लेषण का उत्पाद नहीं है? भाई प्रकाश संश्लेषण से नहीं मिलने वाली चीज है carbon dioxide. What do you call a plant that derives it nutrient from another living plant? कुछ ऐसे पौधे होते हैं जो अपने पोषक तत्व दूसरे जीवित पौधों पर रहकर प्राप्त करते हैं, उन प्लांट्स को हम कहते हैं पैरासाइट, मृतजीवी या हेटेरोट्रॉफ्स। भाई अब तीन आंसर हो गए इसके, तो तीन आंसर में मैं आपको बताऊंगा कि इसका जो सही आंसर है वो है हेटेरोट्रॉफ, क्योंकि ये जो हेटेरोट्रॉफ है इसी ग्रुप में ये दोनों आते हैं, तो इसका सही आंसर आप ध्यान से लगा लीजिएगा बी। ये सबसे अच्छा सवाल है इस पूरी वीडियो का। आपको वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी, इसे लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, कमेंट करके बताएं कि हम और कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें हमारे इस चैनल को। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।